हेलो, मेरा नाम राहुल सिंह है। मैंने अपना M tech N I T Bhopal से कंप्लीट किया है। मैं एलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास को मैथमेटिक्स पढ़ाता हूँ। कुछ देर मेरे साथ रुकिए तो आप समझ पाएंगे कि मैं किस तरीके से अपने कंसेप्ट्स को क्लियर करता हूँ। तो आज का जो मेरा टॉपिक है that is called the integration and this is a very important topic. तो सबसे पहले क्वेश्चन हमारे माइंड में यह आता है कि integration होता क्या है और हम integration को पढ़ते क्यों हैं। तो आज मैं अपने लेक्चर में यही दो टॉपिक को कवर करूंगा। तो what is the integration and what is the need of integration. तो सबसे पहले समझते हैं कि integration होता क्या है। Integration nothing but it is the reverse of the differentiation. ये केवल क्या होता है, डिफरेंशिएशन का उल्टा होता है। For example if I do the differentiation of x square तो मुझे क्या मिलेगा, टू एक्स। अगर मैं टू एक्स का integration कर दूं तो वापस से मुझे क्या मिल जाना चाहिए, एक्स स्क्वायर। ऐसे ही अगर मैं साइन एक्स, साइन एक्स का अगर मैं डिफरेंशिएशन करूं तो मुझे क्या मिलेगा, कॉस एक्स। और कॉस एक्स का अगर मैं integration कर दूं तो वापस से मुझे क्या मिलना चाहिए, साइन एक्स। तो ये डिफरेंशिएशन और integration एक दूसरे के क्या होते हैं, रिवर्स प्रोसेस होते हैं। तो कहने का मतलब है अगर मुझे टू एक्स है, अगर मुझे इसका integration निकालूं तो this is the symbol of integration. तो टू एक्स डी एक्स करूं तो मुझे क्या मिलना चाहिए, एक्स स्क्वायर, ये मिलना चाहिए। बट एक्स स्क्वायर नहीं मिलेगा अकेला, इसके साथ में हमें एक मिलेगा सी। सी का मतलब क्या है, इसे हम बोलते हैं integral constant. Now have a look कि अगर कोई भी फंक्शन है एफ ऑफ एक्स, राइट, तो उसको हम इंटीग्रेंड भी बोलते हैं। अगर मुझे इसका integration करना है तो this is the symbol of the integration. तो integration करेंगे तो इसके साथ ही डी एक्स लगा होगा। ये डी एक्स, एक्स है, जो एक्स क्या बोलता है, ये बोलता है कि we are doing the integration with respect to x. इस एक्स के रेस्पेक्ट में हम इसका क्या कर रहे हैं, integration कर रहे हैं। तो हमको क्या मिलेगा, एक नया फंक्शन एफ ऑफ एक्स मिलेगा प्लस सी मिलेगा, जिसको हम बोलते हैं इंटीग्रल कांस्टेंट। तो अब एक नया क्वेश्चन हमारे माइंड में आता है कि ये सी जो है हम इसको इसमें क्यों ऐड कर देते हैं। नाउ इसे समझने की कोशिश करते हैं। अगर मैं d over d of f x square का अगर मैं डिफ्रेंशिएशन करूं तो मुझे मिलेगा टू एक्स। वेरी गुड। अगर मैं एक और फंक्शन लेता हूं जिसे मैं बोलता हूं एक्स स्क्वायर प्लस टू, अगर मैं इसका करता हूं तो भी मुझे मिलेगा टू एक्स। तो इसका मतलब यह है कि अगर मैं फंक्शन में कोई भी कांस्टेंट वैल्यू को अगर ऐड कर दूं, कोई भी कांस्टेंट वैल्यू लेट्स सी है, तो उसका भी मुझे डिफ्रेंशिएशन क्या मिल रहा है, टू एक्स। लेकिन अगर मैं टू एक्स का integration करूं हर फंक्शन में तो सारे फंक्शन अलग अलग है। तो इस चीज़ को जस्टिफाई करने के लिए हम क्या करते हैं, कांस्टेंट की वैल्यू ऐड कर देते हैं, राइट। तो अगर मुझे x square plus c equal to, तो अगर मुझे इसका क्या निकालना है, इसका integration और डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, टू एक्स। तो अगर मुझे टू एक्स का integration निकालना है तो क्या करेंगे हम, इस फंक्शन को डी एक्स को इधर लेके चले जाएंगे, तो ये बन जाएगा d of x square plus c, this is equal to two x d x. अगर मुझे integration निकालना है तो यहाँ भी integration का सिंबल लगाया, यहाँ integration का सिंबल लगाया। तो डी डिफ्रेंशिएशन और integration एक दूसरे के उल्टे होते हैं, तो यहाँ से बचेगा एक्स स्क्वायर प्लस सी और ये बन गया तुम्हारा integration of two x d x, जैसा कि हमने इस फॉर्मूले में यहाँ पे पढ़ा है। तो ये हमने यहाँ पे वैल्यू को ऐड कर दिया, राइट। तो यहाँ पे एक चीज़ को और समझने की कोशिश कर लेते हैं।
कि अगर कोई चीज़ इस तरीके से लिखी हुई है, जैसे कि मुझे सिंपल सिर्फ dx का integration करना है, dx का मतलब क्या है, यहाँ पे कोई भी वैल्यू नहीं है तो हम मान लेते हैं one, one into D x मतलब वन का हमें integration करना है विद रिस्पेक्ट टू एक्स, तो क्या आ जाएगा इसका एक्स प्लस सी। मतलब अगर कोई भी डी के साथ कोई भी फंक्शन है, मैं मान लेता हूँ डी ऑफ डब्बा, डी ऑफ डब्बा, तो डब्बा का मतलब है हम integration कर रहे हैं तो यहाँ पे वन का मल्टीप्लाई कर लेंगे, तो जो डी के साथ जो फंक्शन है वही उसका integration आ जाता है, तो मतलब इसका integration क्या आ जाएगा, डब्बा प्लस सी। एक और एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे कि डी ऑफ ए, राइट, कोई भी एक फंक्शन है ए, तो अगर मुझे इसका integration करना है तो क्या आ जाएगा इसका, this is a plus c, right. Now अब हम जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर हमें integration की जरूरत क्यों पड़ी। तो एक integration क्या है, basically it is use to find out the area under any given curve. किसी भी कर्व के अंडर का एरिया निकालने के लिए हम integration करते हैं। नाउ समझने की कोशिश करते हैं कि अगर मेरे पास कोई एक कर्व है, ये रेक्टेंगुलर कर्व है, इसका एरिया निकालना आसान है। हाँ सर, इसका एरिया हम निकाल सकते हैं, we have the formula, okay very good. अगर कोई ट्रायंगुलर है तो इसका एरिया निकाल सकते हैं, हाँ सर निकाल सकते हैं, हाफ बेस इंटू एल्टीट्यूड हम इजीली निकाल सकते हैं, ठीक है। अब मेरे पास कोई ऐसा कर्व है जो एक्स के साथ वेरी कर रहा है, लाइक इस तरीके से कुछ, ये कोई कर्व है। अगर बोला कि इसके अंडर का एरिया निकालना है तो कैसे निकालेंगे, तो सर एक तरीके से निकाल सकते हैं कि हम इसमें नंबर ऑफ स्ट्रिप्स को अज्यूम कर लें, राइट। ये कोई फंक्शन है मेरे पास y is equal to f of x, तो मैंने एक स्ट्रिप को अज्यूम किया यहाँ पे डी एक्स की थिकनेस का, ये एक रेक्टेंगुलर स्ट्रिप्स को मैंने अज्यूम किया, इसकी थिकनेस है डी एक्स और इसकी हाइट है वाई वन, तो मैं इस स्ट्रिप का एरिया निकाल सकता हूँ। बोला हाँ निकाल लीजिए, this will be equal to y one into d x, area of strip. ऐसी मैं बहुत सारी स्ट्रिप्स को अज्यूम कर लेता हूँ। एक और स्ट्रिप अज्यूम कर लेता हूँ यहाँ पे, एक और स्ट्रिप अज्यूम कर ली मैंने, आ, इसका, इसकी हाइट है वाई टू और थिकनेस is D x, तो area of strip this two, this will be equal to y two into d x. ऐसे करके मैं इनफाइनाइट बहुत सारी स्ट्रिप्स को अज्यूम कर लूँगा और इन सभी के एरिया को मैं ऐड कर दूँ। एक और स्ट्रिप अज्यूम कर ली लास्ट में मैंने, जैसे वाई एन थिकनेस है and height is y n and thickness is d x, तो अगर मैं इन सभी स्ट्रिप्स का एरिया को निकाल के ऐड कर दूं तो मुझे total area under the curve मिल जाएगा। तो राइट, तो मुझे total area under the curve निकालना है तो sum of area of all strips, तो sum of area of all strips का मतलब है मैं बहुत सारी स्ट्रिप्स को अज्यूम कर लेता हूँ, एक यहाँ पे अज्यूम कर लेता हूँ जिसकी हाइट है why not, तो y naught into d x plus y one into d x plus y two into d x dot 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 y n into d x. तो सारी स्ट्रिप्स के एरिया को मैंने ऐड कर दिया। इसको मैं समेशन की फॉर्म में कुछ इस तरीके से लिख सकता हूँ, मतलब y n into d x where n is varying from zero to n, तो मैं इस तरीके से लिख सकता हूँ। तो इस तरीके से एरिया निकाल सकते हैं, लेकिन इस तरीके से निकालने में एक छोटी सी प्रॉब्लम है। क्या है, ध्यान से देखते हैं। अगर ये स्ट्रिप है तो इसमें एक छोटा सा एरिया जो ऊपर का है ट्रायंगुलर फॉर्म में, ये इसमें इंक्लूड नहीं हुआ क्योंकि हमने सिर्फ ये एरिया निकाला है y one into d x. ऐसे यहाँ पे देखें तो इसके टॉप का भी एक छोटा सा एरिया इसमें इंक्लूड नहीं हुआ, यहाँ पे देखें तो इसके भी टॉप का छोटा सा एरिया इसमें इंक्लूड नहीं हुआ। तो अगर हम इस तरीके से करते हैं कि छोटा छोटा सा एरिया क्या है इसमें इंक्लूड नहीं हो पाता, तो हमें अगर टोटल एरिया निकालना है तो हम इसी एरिया को integration से हेल्प से निकाल सकते हैं कुछ इस तरीके से।
कि integration of function f of x d x कहाँ से कहाँ तक वेरी करा दें हम, यहाँ से लेके x इक्वल टू ज़ीरो से लेके x तक। तो x इक्वल टू ज़ीरो से लेके हम x तक फंक्शन को वेरी करा दें तो हमें क्या मिल जाएगा, total area under any curve मिल जाएगा, राइट। अब बोलते हैं कि नहीं सर मुझे ये टोटल, मुझे तो सर इसके बीच का एरिया चाहिए, इन दो स्टेप्स कर्व के बीच का एरिया चाहिए, यहाँ का सिर्फ यहाँ से लेके यहाँ तक का एरिया चाहिए। तो मतलब ये मैं वैल्यू मान लेता हूँ एक्स वन और इसको मान लेता हूँ एक्स टू, मुझे ये वाला एरिया निकालना है फॉर एग्जाम्पल ये वाला। तो ये वाला कैसे निकालेंगे, तो कुछ नहीं है सर, लिमिट्स चेंज हो जाएंगी यहाँ पे केवल बस। तो इंटीग्रेशन x कहाँ से कहाँ तक वेरी करेगा आपका, एक्स वन से लेके एक्स टू तक वेरी करेगा, बाकी the function will remain same. तो आप इस तरीके से area under the curve between the limits भी निकाल सकते हैं। तो बेसिकली इस तरीके से हम किसी भी एरिया के अंडर का कर्व निकाल सकते हैं with the help of integration, and this is quite simplest. Now we will discuss some basic formula, right. तो पहला ही फॉर्मूला है मेरे पास इंटीग्रेशन ऑफ x की power n into d x. तो इसका इंटीग्रेशन होता है x to the power n plus one upon n plus one plus c, ये इंटीग्रल कॉन्स्टेंट को ऐड कर देते हैं। बट यहाँ पे ध्यान क्या रखना है कि एट एनी कॉस्ट एन की वैल्यू वो माइनस वन के बराबर नहीं होनी चाहिए। It may be any value other than minus one, it may be a fraction also, right, लेकिन ये बस माइनस वन नहीं होनी चाहिए, राइट। तो कहने का मतलब यह है कि अगर मैं इसका डिफरेंशियल करूं तो मुझे x to the power n मिल जाना चाहिए, राइट, क्योंकि एक दूसरे को उल्टे होते हैं। चलिए देख लेते हैं। If I do the differential of this, किसका, x to the power n plus one upon n plus one, तो n plus one constant value है तो बाहर आ जाएगी, राइट। और x to the power n का करेंगे तो ये आ जाएगा n plus one x to the power n plus one minus one, minus one से कट जाएगा, x to power n से ये कट जाएगा, तो आ जाएगा x to the power n। देखिए वही फंक्शन आ गया जिसका हम डिफरेंशियल कर रहे थे, राइट। चलिए कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं, राइट। मेरे को जैसे कि x to the power four by three into d x है, इसका मुझे इंटीग्रेशन निकालना है, तो क्या फॉर्मूला लगाएंगे हम, इंटीग्रल क्या होता है, x to the power n plus one x to the power four by three plus one upon four by three plus one plus c. तो क्या हो जाएगा, x to the power seven by three upon seven by three plus c, right. तो इस तरीके से हम इसका इंटीग्रेशन कर लेंगे। चलिए एक और एग्जांपल को ले लेते हैं। जैसे कि लेट मेरे पास एक और है x to the power minus two, अगर मुझे इसका इंटीग्रेशन करना है तो क्या फॉर्मूला लगेगा, अगेन यही लग जाएगा x to the power minus two plus one upon minus two plus one plus c. क्या आ जाएगा, x to the power minus one upon minus one plus c, right. अगर चलिए एक और ले लेते हैं, अगर मुझे one upon root x d x इसका इंटीग्रेशन निकालना है तो कैसे करेंगे इसको, x की power minus one by two into d x, फिर हम वही फॉर्मूला लगा देंगे, x की power minus one by two plus one upon minus one by two plus one, right, plus c. तो इसी तरीके से हम क्या करेंगे, एक्स टू और एन का फॉर्मूला लगा के इस तरीके से हम इंटीग्रेट कर पाएंगे। चलिए एक और देख लेते हैं।
अगर मेरे पास one upon x into d x है तो ये क्या हो जाएगा? X to the power minus one into d x. तो अब अगर हम इसमें ये फॉर्मूला लगाएंगे तो क्या हो जाएगा? ये फॉर्मूला इसमें अप्लाई नहीं होगा क्योंकि एन की वैल्यू क्या होगी यहाँ पे? माइनस वन। तो क्या अब हम इसका integration कर पाएंगे? बिल्कुल कर पाएंगे, बट इसके लिए अब हमें क्या ध्यान रखना है कि हमको ध्यान रखना है कि बताओ वन अपॉन एक्स ये मतलब किसका डिफरेंशियल वन अपॉन एक्स होता है, राइट। तो हमको मालूम है कि वन अपॉन एक्स ये लॉग एक्स का जो डिफरेंशियल होता है वो क्या होता है? वन अपॉन एक्स, राइट। इसका डिफरेंशियल होता है वन अपॉन एक्स। तो अगर one upon x d x का इंटीग्रल है तो वो हो जाता है log base e into x plus c, right. तो इसका डिफरेंट इंटीग्रल क्या हो जाएगा फिर? Log base e into x plus c, इस तरीके से निकाल लेंगे, राइट। अब हमारे पास एक और फॉर्मूला है इंटीग्रल ऑफ ई की पावर एक्स डी एक्स। तो हमें मालूम है कि ई की पावर एक्स का डिफरेंशियल ई की पावर एक्स होता है, तो इसका इंटीग्रल भी ई की पावर एक्स ही रहेगा, राइट। अब हम देखते हैं कि हमें निकालना है integration ऑफ ए की पावर एक्स, राइट। तो ए की पावर एक्स, तो इसका डिफरेंशियल तो सभी को मालूम ही है क्या होता है। तो इसका देखते हैं अपन ए की पावर एक्स, तो ए की पावर एक्स का क्या होता है integration, बोला ए की power x upon log base e a plus c. तो इसका मतलब ये है कि अगर मैं इसका डिफरेंशियल करूं तो मुझे ए की पावर एक्स मिलना चाहिए, है ना। तो चलो ये भी देख लेते हैं। तो d over d x, d over d x of a की power x upon log base e into a. तो log base e into a constant है तो इसको हम बाहर ले लेंगे और ए की पावर एक्स का डिफरेंशियल करेंगे तो क्या होगा, ए की power x log base e into a, ये कैंसिल आउट हो जाएगा नीचे वाला, तो क्या आ जाएगा ए की पावर एक्स। तो इस तरीके से हम इसका भी डिफरेंशियल इंटीग्रल निकाल सकते हैं। तो हमने देखा कि फॉर्मूले याद करना आसान है। तो I hope मेरी बात आपको समझ में आई होगी। तो और आगे जानने के लिए मेरे साथ जुड़े रहिए। Thank you very much.